हेलो गाइज मेरी एक और ने वीडियो में आपका स्वागत है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप UP scholarship invalid password problem कैसे fix कर सकते हैं उसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा without skip किये अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बैल आइकन को आल पे सेट कर देना ताकि ऐसी informative वीडियो आप मिस ना कर पाएं तो जब हम UP scholarship का form fill करते हैं चाहे वो renewal का हो चाहे वो fresh का हो तो हमें काफी सारी problems देखने को मिलती है तो हमार सामने जो वे problem आ रही है हम इने कैसे fix कर सकते हैं तो फिलाल तो इन problems को fix करने का कोई तरीका नहीं है कुछ time में site update होगी तब ये सारी problems fix हो जाएंगी अगर आपको dg locker से verification करने में कोई problem आ रही है तो इस video को देखें इसका link मैंने description में दे दिया है thanks for watching